स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे इस चैनल में दो फीमेल फैकल्टी भी है जो आपको बहुत सारी ढेर सारी इन्फॉर्मेशन देती है, बहुत सारी वैकेंसी जो है आपको डिटेल में बताती हैं। अगर आपने वो सारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं या फिर चैनल के वीडियो सेक्शन में जाएंगे, वहाँ से जो है बहुत सारी वैकेंसीज़ की इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों ये जो वीडियो है आज मैं आपको यहाँ पे पेश कर रहा हूँ आप लोगों के सामने, ये जो है एक तरह से समरी वीडियो है, एक ब्रीफिंग वीडियो है, जहाँ पे दोस्तों ऑल ओवर इंडिया के फ्रेशर्स कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। तो यहाँ पे जो है हम बारी बारी करके बहुत सारी वैकेंसीज़ का एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देंगे और साथ ही साथ मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी बताऊंगा। तो यहाँ पे मैं ढेर सारी वैकेंसीज़ बताने वाला हूँ जो इस महीने के अंत तक ख़त्म होने वाली है या फिर जनवरी महीने में जो इनकी लास्ट डेट रखी गई है। दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए दोस्तों ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा। सो बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम आई हुई वैकेंसी बीआरसी में, तो भाभा एटॉमिक रिसर्च। तो दोस्तों भाभा एटॉमिक रिसर्च में जो है डिप्लोमा के, आईटीआई के, टेंथ के और ट्वेल्थ पे साइंस वाले कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात किया दोस्तों तो 156 जो है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। ग्रुप बी और ग्रुप सी के लिए यहाँ पे वैकेंसियाँ रखी है। यहाँ पे अगर डिप्लोमा की बात की जाए तो मैकेनिकल के, इलेक्ट्रिकल के, केमिकल के, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन, केमिस्ट्री के जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। देन दोस्तों यहाँ पे अगर ट्वेल्थ की बात की जाए तो प्लांट ऑपरेटर के लिए बाकी जो पोस्ट आप देख रहे हैं fitter, welder, electrician, machinist, instrument mechanics, welder, diesel mechanics, grinder, laboratory assistant, technician. Then यहाँ पे जो है आईटीआई रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे सौ रुपये का एप्लीकेशन फॉर्म लिया गया है, फ़ी लिया गया है, जहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको इसके रिगार्डिंग अगर आप और डिटेल में जानना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिला हुआ है, या फिर आप जो है इसका सेपरेट वीडियो देख सकते हैं जहाँ पे हमने जो है ढेर सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर रखा है और यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताया हुआ है। तो इसकी दोस्तों जो लास्ट डेट है इकतीस जनवरी 2021 रखी गई है। इससे पहले जो है आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो अगली दोस्तों जो हमारे पास वैकेंसी है वो इंटेलिजेंस ब्यूरो में है। जी हाँ, इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी जिसे हम कहते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंतर्गत आती है। तो इसमें जो है वैकेंसी आ रखी है दोस्तों। यहाँ पे 2000 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, जहाँ पे दोस्तों ए सी आई ओ के जनरल्स के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए 113, ओ बी सी के लिए 417, एस सी कैंडिडेट के लिए 360, एस टी के लिए 101 सीट यहाँ पे रखी गई है। टोटल जो है 2000 यहाँ पे वैकेंसीज आई हुई है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यहाँ पे जो है अठारह से लेकर सत्ताईस साल के कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसका लिंक दोस्तों मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ है, आप जो है वहाँ जाके फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। देन दोस्तों बात की जाए इसके एग्जामिनेशन पैटर्न के लिए तो यहाँ पे तीन तरह का लेवल है। पहला पे लेवल जो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑब्जेक्टिव बेसिस पे है, जहाँ पे general awareness, quantitative aptitude, numerical ability, English language और जनरल स्टडीज से सौ क्वेश्चंस जो है पूछे जाएंगे। एक घंटे का ये पेपर होगा। टायर टू में दोस्तों डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज है, यहाँ पे जो है essay writing, letter writing, आपका रखा गया है। पचास नंबर का ये होगा, एक घंटे का आपको समय दिया जाएगा। तीसरा राउंड दोस्तों यहाँ पे इंटरव्यू रखा गया है, तो इंटरव्यू होने के बाद जो आपका यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन होगा। दोस्तों इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है 9 जनवरी 2021 रखी गई है। इससे पहले जो है आप फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर दोस्तों आप क्विक टेक डॉट कॉम पर जाके फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अब दोस्तों हम अगली जो वैकेंसी के बारे में बात कर रहे हैं वो airport authority of India limited junior executive और मैनेजर्स के लिए जो है यहाँ पे वैकेंसी आ रखी है। यहाँ पे 368 जो है नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। इसकी जो लास्ट डेट है दोस्तों 14 जनवरी 2021 रखी गई है। यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के फ्रेशर्स कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे बीएससी, बीटेक और ग्रेजुएट के कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं। अगर आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन मैंने ऑलरेडी सेपरेट वीडियो में दे रखा है। यहाँ पे सैलरी का जो पैकेज है दोस्तों बहुत ही अच्छा है, साठ हज़ार से लेकर एक लाख अस्सी हज़ार तक जो सैलरी का पैकेज दिया गया है। यहाँ पे जूनियर ट्रैफिक, एक junior executive air traffic controller के टू सिक्सटी फोर जो है नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं। तो ये जो है कैसे अप्लाई करना है और इसकी लास्ट डेट तो मैंने आपको स्टार्टिंग के बता दिया कि इसकी जो लास्ट डेट है ये रखी गई है। Then दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एप्लीकेशन फ़ी की, तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है चौदह जनवरी 2021 यहाँ पे इसकी लास्ट डेट रखी हुई है। एप्लीकेशन फ़ी की दोस्तों यहाँ पे बात की जाए तो थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है जनरल ओबीसी के लिए। Then दोस्तों जो अगली वैकेंसी हमारे पास है नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड, इसमें जो है मैनेजमेंट ट्रेनिंग, जहाँ पे दोस्तों बी बी टेक के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है 21 जनवरी 2021 रखी गई है। यहाँ पे अगर बात की जाए दोस्तों तो ब्रांच की बात की जाए तो यहाँ पे केमिकल के, मैकेनिकल के, इलेक्ट्रिकल के, इंस्ट्रूमेंटेशन के, सिविल के और फायर एंड सेफ्टी के कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए यहाँ पे एलिजिबल हैं। तो यहाँ पे अगर आपने फॉर्म को एलिजिबल हैं तो आप जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे बी बी टेक और B S C engineering candidate जो है फॉर्म के लिए यहाँ पे एलिजिबल है। सत्ताईस साल जो है मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पे रखी गई है। इसका जो एग्जामिनेशन सेंटर है दोस्तों ऑल ओवर इंडिया में है, जम्मू कश्मीर, भोपाल, चंडीगढ़, दिल्ली, एनसीआर, हैदराबाद। तो इसके रिगार्डिंग भी आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। हमने जहाँ पे बहुत सारी इसकी इन्फॉर्मेशन, जैसे कि इसके जो सिलेक्शन प्रोसीजर है दोस्तों, यहाँ पे जो है आपका दो पार्ट रहेगा। पहला पार्ट जो है दोस्तों आपका टेक्निकल क्वेश्चंस पूछेंगे और दूसरा पार्ट जो है नॉन टेक क्वेश्चंस। और टेक्निकल क्वेश्चन जो है तो सौ क्वेश्चंस पूछेंगे, नॉन टेक के पचास क्वेश्चंस यहाँ पे पूछेंगे। दो घंटे का यहाँ पे पेपर होगा और कोई भी किसी प्रकार की निगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं रखी गई है। एप्लीकेशन फ़ी जो दोस्तों यहाँ पे सात सौ रुपये का रखा गया है। अगर आप फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं या फिर इसके डिटेल में रिगार्डिंग जानना चाहते हैं तो ऑलरेडी हमारे चैनल में इसके रिगार्डिंग वीडियो अपलोड है, आप जो यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे जो सैलरी है दोस्तों चालीस हज़ार दिया जाएगा। Then दोस्तों इसकी एक बार लास्ट डेट मैं फिर बता दूँ, इक्कीस जनवरी 2021 जो है इसकी लास्ट डेट रखी गई है। तो दोस्तों ये कुछ जॉब्स मैंने आपको बताया अभी जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी और बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल आप लोगों के लिए रहेगा, क्योंकि यहाँ पे हमने बहुत सारी ढेर सारी वैकेंसीज बताया है। तो अगर आपने ये सारे फॉर्म नहीं फिलअप किए हैं तो आप जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया गया है, या फिर आप दोस्तों वेबसाइट पे जा सकते हैं। ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर जाइए, आप डेली विजिट कीजिए, आपको ढेर सारी वैकेंसी जो है मिलेंगी। तो ये वैकेंसीज आपको कैसे लगी कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएँ। मिलते हैं फिर हम नए वीडियो के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज के लिए बस इतना ही।